बहुत महत्वपून भूमिका पूरे विश्व में जितना भी धर्म है जो भी संप्रदाएं हैं यह भारत में जो संपून मानसिकता है उसके निर्माण में कबीर की जो एक महत्वपून भूमिका है और बार-बार हर सदी में उन्हें याद किया जाता है हम बड़े यादर के स कभीर पंथ के गुरू स्वामी श्री मधुपरम हंस जी को निमंद्रत करते हैं आज का विशे शेवा संगठों का अहंसा समवाय में सही होगा है सबसे पहले जब हम अहंसा की बात करते हैं तो हमें जानना होगा कि हमारी अहंसा को किसने दूशित किया हमें निस्पक्ष हो करके इस विशे पर चिंतन करना होगा अपनी बुराईयों को भी देखना होगा ये देखना होगा कि ये शेवा संगठों क्या है वास्तों में मानों की शेवा सबसे बड़ी शेवा है जीव दया और आतम पूजा इनसम देव अवर ने दूजा ये सेवा संगठें कहीं अपना रास्ता भटक गई भूल गई इस समय इस दुनिया को किसी एटम बंसे ज़्यादा खत्रा नहीं है इस समय इस विश्यकों सबसे बड़ा खत्रा है कटरवाद से और ये कटरवाद धर्म उत्मन करता है ये कैसा धर्म है ये कैसी धर्म किस्तिती है मेरे विचार से वो धर्म धर्म नहीं जो किसी को मारता है यदि हम सभी धर्मों पर अच्छी तरह से चिंतन करें तो पाएंगे धर्म कोई बुरा नहीं लेकिन जब धर्म के करणधार अपने निजी हितों और स्वार्थों के लिए उसका उलम्मन लेकर के हिंसा फैलाते हैं तब धर्म बिड़ा धायक सा लगता है यदि हम हिंदूतों की तरफ चलें देखें तो हिंदू धर्म परतम में एक बात कह रहा है अहिंसा परमो धर्मा उसमें हिंसा की कोई जगे नहीं है और समानता की बात कर रहा है इसलाम की तरफ अगर हम देखें तो इस्लाम धर्म कह रहा है अगर आपका पुरूसी भूखा है तो आप सुए नहीं आप नोटी नकाएं पहले उसे खिलाएं हम किस धर्म को खरब कहें अगर हम सिख धर्म को देखें तो बड़ा सेगुलर धर्म है कैसे? पांच अलग अलग जातियों के लोगों को लेकर उन्होंने एक मानो धर्म का सिर्जिन किया गुरुन आनक देव जी अपने एक तरफ भाई बाला को खड़ा किये एक तरफ मर्दाना को ये किस बात का जो तक था एक तरफ हिंदू को खड़ा किया था एक तरफ मसल्मान को यदि हम आहिंसा की बात देखें तो जैसा कि अभी साद्वी जी ने इंगित किया कि इस संसार में आहिंसा का प्रचार करने के लिए युग युगंत में महापरशों का आवतरन होता रहा लेकिन वर्तमान में और इस इस्तिती में यदि देखें तो आहिंसा पर सद्गुर्ण कविट साब का एक विशेष इस्तान आहिंसा के चेत्र में अजिए हम देखते हैं शेवा संगठें आहिंसा में क्या आपना सहयोग दे सकती हैं ये संगठें धीरे धीरे भटकती गई इस समय शेवा संगठें हमें भटत करके कटर धार में प्रूप धारन कर चुकी हैं और इस कटर वादता से मानता को बहुत बड़ी च्छती पहुश रही है हम मानता की रक्षा कैसे करें दो तरह से मनुश्य किसी को समझाता है पहला एक तरीका है हम शेक्षा द्वारा वाणी द्वारा किसी को समझाते है एक उत्तम और तरीका है आश्रण द्वारा कहंता नर बहुते मिले गहंता मिलान कोई वह कहंता बह जान दे जो न गहंता होई आज हम देख रहे हैं कि एक इस तदी हमारे देश में फैली है एक बार दो महात्मा जा रहे थी गुरू और शिष्ष तो किसी जगह पर बड़ा शोर हो रहा था किसी ने का भाई ये शोर कहा हो रहा है शेहनाई कहां बज़ देए और क्या हो रहा है ये बोला ये वेरागी जी के यहां नाटक हो रहा है देखिए वेरागी जी और नाटक हो रहा है एक जगह पर बड़े बच्चों का शोर हो रहा था गुरू ने शिष्ष से कहा भई ये कहां पर शोर हो रहा है बोला ये ब्रमचारी जी के बच्चे खेलने हैं ब्रम्चारी जी और इतने बच्चे उसके खिलने एक बहुत सुन्दर कोठी बनी हुई थी बहुत उसका वैभाउ था महात्मा जी ने अपने शिश्य से पूछा बेटे ये कोठी किसकी है बुला ये त्यागी जी महाराज की कोठी है आज हम इस इस्निती पर पहुँचें तो राष्ट का उत्तान कैसे होगा जिन्होंने शांती का संदेश देना है उन्होंने हत्यार उठा लिए और इंसा पर उतारू हो गए ये थोथा हो गया इंसावाद हमारा और इससे क्या हुआ हर मानों को खत्रा हुआ सबसे पहले देखते हैं हमारी आइंसा को हम सब आइंसा हम सब शांती चाहते हैं ये शांती क्या चीज़ है हम सब वेचारिक शांती चाहते हैं जीवन में शांत जीना चाहते हैं और शांत रहना चाहते हैं अब शान्त रूपी एक महल में हम सब निवास करना चाहते हैं, वहां सुख हैं शान्ती की का महल बनाने से पहले हमें एक चीज़ की जरूरत पढ़ रही है अहिंसा की, क्योंकि अहिंसा वो नीव हैं जहां पर हम शान्ती का मकान बनाएं क्योंकि जब हम मकान बनाते हैं तो बिना नीव के नहीं बनाते वो घर जाएगा इसलिए शान्ती शान्त जीवन के लिए हमें आहिंसा की नितान ताउशक्ता पड़ी सबसे पहले हम देखते हैं नॉन वैलेंस पर जाने से पहले कि हिंसा कहां से उत्मन होती है समझाने वालों की नितानत कमी है समझने वाला पहले ये देख रहा है जो मुझे समझा रहा है वो कितना अनुकरण कर रहा है जब समझाने वाला अनुकरण नहीं कर रहा है तो समझने वाले पर कोई असर नहीं पड़ेगा इसलिए कविर साइब अपनी वाणी में कह रहे हैं कहनता नर बहुते मिले गहनता मिला न कोई वह कहनता वह जान दे जो न गहनता होए कहने से क्या फ़र्ट पटा है अगर गहन करने की पृति नहीं है दो चीज़े आ गई जब से हमारे देश में शेवा संगठनी क्या है जो मानों की शेवा करती है मानों की शेवा क्या है मानों की शेवा दो तरह से है एक तरह भौतिक एक अध्यात में भौतिक में मानों शेवा है हम उनके लिए सुख सुदाइं पैदा करें बाकी चीज़ें पैदा करें उनके सुरक्षा का हम ध्यान दें और उनके कल्यान के लिए कारे करें जल और मुल्क शेवाएं जो हैं स्वस्तकी वो शेवाएं यह सब तो उसके लिए हमारे समाज ने एक संस्ता बना ही है राजनेतिक यह तो उनका काम है दरासल अध्यात्म भाव से शेवा संगठने जब मनिश्य को समाज को चेतन करेगी वो लाभामिन तो होगी आईए हम देखते हैं हिंसा का उद्गम कैसे हुआ हिंसा का उद्गम ही कट्टर धर्म वाद्ता के द्वारा हुआ है आईए हम कुछ अतीत को देखें और वर्तमान से उसका समन्यों करें थोड़ा समय पहले भौपाल का एक हादसा बताता हूँ चालीस पचास लड़के जब बाबी मस्जिद दही चालीस पचास लड़के का गुट बना दोनों पक्षों से कुछ हिंदूों का तो कुछ मुसलमानों का वो क्या कर रहे थे क्योंकि मेरा निवस्तितान भी वोबाल में है वो क्या कर रहे थे उनके साथ में हतोड़े थे हत्यार थे शस्त्र थे और यंग लाट था वो सबसे पहले क्या कर रहे थे वो जहां हिंदू बहुल छेत्र था وہاں مسلمانوں کے علاقے میں जाकर उनके घर को तोड रहे थे और हतोड़ों से तोड़ रहे थे उसके बाद अंदर जाते थे पहले लूटिंग कर रहे थे उसके बाद जो उनकी लड़किया थी उनके साथ रिव कर रहे थे और आदमी जो परतिरोद कर रहा था उसको मार रहे थे यही काम फिर मुसल्मानों के लड़के भी करने थे 40-50 वो भी कटे थे उनके भी गुट थे जो मुसल्मान बहुल छेतर था उसमें वो जाकर के क्या करते थे हिंदूओं के इकादुका घर को तोड़ते थे हथोड़ों से तोड़ते थे होता है कटल वाधता धर्म का नुकसान करती है अच्छे लोग हर धर्म में हर ब्रादी में हम सब एक धर्म को क्यो मिटाना चाहते हैं हम सब एक ब्रादी को क्यो मिटाना चाहते हैं जब तक हमारे अंदर यह धारना होगी हम अपने मकसद में कभी हर यार भी पी काम्याब होुआ जाएगी खिता हो जाएगी अज्यитиं काफी संस्ता यह थक्रणिन ब्लाडन पर चार्शा भाड़नों को गैस में संस्ता में इस काफी दोंगा होगा इसका उपाय ढूंडना होगा सबसे पहले हम देखते हैं इस तरह से कई संस्ता हैं कई और चीज़ देखते हैं धार में कटरवाद अगर आज के परिवेश में हम ये विचार करके देखें तो हिंसा का जन्म ही धार्म के अमाद हम से हो रहा है तो क्या धर्म खराब है नहीं धर्म कोई भी खराब नहीं है लेकिन धर्म के आवलम्मन में हिंसक तप्ता आकर के निवास करने लगा है वो ही मानोता के लिए क्रूड और हानी कारक हैं जैसे शरीर के लिए कैंसर इस तरह जो कटर धर्मिक पिड़ती हैं वो धर्म में प्रविष्ट हुई इसलिए शेवा संगठनों का करते पर बनता है निस्वारत बाह होकर के समाज की शेवा करें एक और उधान देता हूं दिल्ली में इंद्रा जी की मृति के बाद में कई लोगों को एक समुदाय ने कई लोगों को मारा निरी है और वहां भी भागों कि अगले हैं यहीं तांडव हुए निरी है छिखों के बच्छों को जो जानते भी नहीं थे क्या हैं सत्वन संग्छी क्या हैं इंद्रा गानी उनके भुच्चा ने जलाई गई उनकी स्रेशन से रेप किया गया और उसके बाद में क्या हुआ उन के छोटी छोटे बच्चों को मार डाला गया मैं अपने साथ का अएक बताता हूँ मैं पेशे से सैनिक भी हूँ सेना से अधिकारी से में रिटार हूँ जो भी सल शेवा करके हमारी गाड़ी आ रहे थी मिजोराम से आ रहे थी उस समय तो कुछ हमारी गाड़ी में सिख लोग भी थे तो वहां कुछ कट्र लोग उनको उतार करके बड़ा तांडो किया जला जा रहा था लोगो टायर डाल करके सिख ट्रांस्पोटेशन का काम ज्यादा करते हैं हिंसा हो रही थी उस सिख सैन्कों को भी उतारने लगे वो हम लोगों ने का भाई क्या बात है वोला मालूम नहीं है सत्मेंद्र सिंग ने इंद्रा गांडी जी को मार दिया अरे किसी एक धर्म और ब्रादरी में एक हिंसक पैदा हुआ हम उस्बूरे धर्म को मिटा दे जब से हम हमारे अंदर कटर बाता का उद्गम हुआ हम सब अशान्त हैं राम रहीमा एक हैं भाई काहे करद लडाई वर्गी करन करना होगा एडिन्टिफिकिशन करनी होगी हमें और अच्छी तरह से हमें निस्वार्थ बाव से समाज को चिताना होगा आईए देखें शेवा संगठनों का ये काम बनता है कि समाज को सतर्क करें लेकिन जब सेवा संगठने वेवाव में आकर के धार हो क्या रहा है कोई भी धारम गुरु अगुआ जब भुशाल वेवाव मिलने जाता है तो उस वेवाव में ढूब जाता है और अपने पत से विश्लिक्त हो जाता है इसलिए निश्काम भाव से जब शेवा संगठलों के अगवा लोग आकर के समाज को चिताएंगे चिताएं कैसे? पहले कठिन परिश्रम के दोरा और उसके बाद में अपने आश्रण दोरा गुरु नानिक देव जी ने एक आश्रण पेश किया जिन्होंने समाज की शेवा की उन्होंने एक आश्रण पेश किया नानिक देव जी के दो पुत्र थे उन्होंने जाने के बाद अपनी गद्धी किसी को भी नहीं दी दोनों पुत्रों को नहीं दी अपना एक शेवक था उसको दिया जब से वंश्वात प्रारम्भुवात हर्मिक वर्ति में शेवा संगठनों में विनाशोना प्रारम्भ हो गया इसलिए निश्काम तत्तों की जरूरत है महात्मा गान्दी का एक उधारन है उन्होंने राष्टर की शेवा की और उसके बदले में कोई पद नहीं लिया यदि पद लिया होता तो महात्मा गानी राष्टर किता नहीं होना था आज जरूरत इस बात किया है कि धर्ब के परबर तक लोगों को पहले एहंसा का ठीक सबग सिखाएं और स्यम अपने में त्याग लाएं इस तरह कविर साथ ने अपने जीवन में एक बहुत सुन्दर एक्जम्पल दिया आज अगर इस विश्च को शांती और एहंसा का सही सही पाठा में बढ़ाना होगा तो उनकी बाणी हर छेत्र में सर्वांगे लूप से मानों का अभिकास कर दिये जीवन अबारो भाबरा सब के एक है प्राण हत्या कब होने छूड़ती कोट सुनो तुम प्राण अहिंसा पर चलने से पहले हमें अहिंसा के पहलों को ठीक से समझना होगा जब भी हम किसी चीज़ को जाइन करते हैं कालेज हैं आर्मी हैं तो कुछ शर्ते होती हैं तब वो समाश को सही दिशा दे पाएंगे क्योंकि प्राणी जगत जितना भी है सरफ मानों को ही सुरक्षट नहीं रखना है सरफ मानों को ही सुरक्षट नहीं रखना है बाकी जीवों को भी रखना है अगर उनका अस्तत तो मिट गया तो हमारा अस्तत भी मिट जाएगा उधारन के लिए गिद्धों का अस्तत तो मिटने लगा मानो का जीवन मिटने वाला है क्योंकि गिद्धें अभी कुछ समय पहले यूपी में बाढ़ाई तो बड़े बड़े जानवर मर गए और हाथी मर गए उठ मर गए बैल मर गए सांड मर गए तो लेकिन वो सड़ने लगे क्यों सड़ने लगे इसलिए सड़ने लगे क्योंकि गिद्धों का वंच कम होने लगा छोटे छोटे जो जानवर मर गए थे उनको कवे खा गए, चीले खा गए, बागी जानवर खा गए, उन सब को खाया नहीं गया, क्योंकि वो पड़े सड़ रहे थे, इससे बीमारियां फैली, कालरा फैली, डिसेंट्री फैली, इससे फ्लैटिस फैली, और कई रोक फैले, क्योंकि वो वहाँ सड़ने लगी, देख करने वाला था, कि ये शान्ती संभाय, एंसा संमेलन, आप जम्मू कश्मीर में करते तो कितना अच्छा था, हमारा पंध मां समानता की बात कर रहा है, चार-पांश लाक लोगों को जिक्षित किया है, और वहाँ इस समय बड़ी हिंसा का तांड़ों और माहोल हैं, और मैं पंध की ये उखलब दी, क्योंकि कवीर नहीं, सद्गुरु कवीर नहीं एंसा का लक्ष इस मानता को दिया, महत्मा गांधी को अगर आप देखें, तो महत्मा गांधी ने पूरे रूप से कवीर साथ के फुरे गुणों को अनुकरन किया, अभी अभी सरदार साब ने बड अधर्ष मानता हूं, लेकिन इस अनसार को अहिंसा और समानता की बात कही, तो कवीर साब ने हिंदू कहे राम राम, मुसल्मान रहमाना, आपस में दोनों लड़े, राम कोई ना जाना, दिल में खोजो, दिल में खोजी, यही करीमा रामा, आदी, वो हम प्रकर्टिक अलग अलग धर्मों का सिर्जन किया, जो तू ब्रह्मन ब्रह्मनी जाया, और रहा से क्यों ना आया, जो तू तु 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 नहीं जाया, पेट में सुन्नत क्यों न कराया, उन्होंने किसी को नहीं बक्षा, वास्त में वो मानता को सरक्षित करने वाला वक्तित था, ह शक्ति के बिना मानों का करलाण नहीं होने वाला है इसलिए मनुष्ट में अध्यात्मिक्ता पैदा करनी है हमारा धर्म तो कह रहा है आत्म वतम सर्वभूत एश्यू सबी प्राणियों में एक जैसी आत्मा है या आत्मा सपश्चते सपश्चनती जब सब में एक जैसी आत्मा है तो हमें पहले आदमी को एडिकेट करना होगा कि हम जिसको मार रहे हैं उसमें भी आत्मा है जब ये विचार आ जाएगा तो सबसे पहले हम किसी में भी देखेंगे तो हम अपने लक्ष को देखेंगे पहले मनुश्य ही देखेगा आज कट्रवादता एक धर्म को मिटाकर दूसरा धर्म उत्पन हो रहा है इसी से आप देखें संसार के अंदर जो इस समय हिंसा का माहूल है ये केवल धार में कट्रवादता हैं आज हमारे देश में इस माहूल को खराब करने वाला अगर कोई तत हैं तो धार में कट्रवादता वाला तत्त ये सभी धर्मों में हमें एडेंटिफाइड करना होगा चाहे हमारे अंदर हैं उनको भी बाकी धर्मों में उनको भी मेरे विचार से भारत में किसी सेना की जरूरत नहीं भारती सेना में में रहा हूं वहां तीन सेना है जो धर्म सब्सक्राइब करने वाले एंसा का लक्ष तो कभीर साहिब ने उस दुर्दशा के समय दिया था जब भारत में होम टो होम इस्टी टुष्टी टॉर्मेंट टुमेंट फाइटिंग चल रही थी सिकंदर लोधी आये थे मुगल और हिंदू संस्कृती दोनों आपस में टक्रा लड़ाई इसी शिक्षा और अन्कुरन के द्वारा हम समाज में अपने लक्ष की प्राप्ति करेंगे अनिता पूरा समाज खत्रे में बढ़ जाएगा क्योंकि आस्मा बिल लाडेन कह रहा है कि हमारा एक धर्म महजब खत्रे में हम पूरी दुनिया को मिटा देंगे चाहे अला बांग दे क्या बहरा हुआ खुदा है कवीर ने किसी को नहीं बख्षा दुनिया ऐसी बावरी पत्थर पी पूजन जाए घर की चकी कोई ने पूजे जाको पी सुखाए दिल में खोजो दिल में खोजी यही करीमा रामा जब हम इस लक्ष की हो जाएगे तब ही हमारा लक्ष पूर्ण हो पाएगा अन्ता नहीं दन्यवाद